नमस्कार, स्वागत है आपका Asia News India में। मैं हूं कीर्ति सिंह। आपने देखा होगा कि मशहूर एक्टर रणदीप हुड्डा इस वक्त सोशल मीडिया पर काफ़ी ट्रोल हो रहे हैं। फैंस ही जो उन्हें कुछ दिनों पहले तक पहले तक उनकी सराहना करते थे, अब वही फैंस उनकी क्लास ले रहे हैं। दरअसल उन्होंने काम ही ऐसा किया है। रणदीप हुड्डा ने कुछ दिनों पहले ही एक वीडियो में स्टेज पर कुछ बात कह रहे थे, जिन जिसमें उन्होंने बीजेपी के कार्यकर्ता मायावती पर कुछ जोक कसे, जिसे लोग कह रहे हैं कि ये काफ़ी सेक्सीएस्ट और एक महिला के लिए बहुत ही अभद्र टिप्पणी उन्होंने दी थी, जिसके बाद अब लोग उनकी क्लास लगा रहे हैं। सोशल मीडिया पर उनके खिलाफ हैशटैग्स यूज़ किए जा रहे हैं, हैशटैग अरेस्ट रणदीप हुड्डा। जिसके बाद अब इतना ही नहीं, रणदीप हुड्डा को अब यूनाइटेड नेशंस की environment बॉडी के ब्रांड एंबेसडर के पद से भी हटा दिया गया है। दरअसल इसमें उन्हें नेशन के जितने भी जानवर थे उनके संरक्षण के एम्बेसडर के लिए चुना गया था, जिसमें वो लोगों तक इससे संबंधित बातें पहुंचाते थे। लेकिन अब जब उन्होंने एक महिला के खिलाफ एक अभद्र टिप्पणी दी, उसके बाद उनके इस डर्टी जोक का ये परिणाम आ रहा है कि उन्हें इस यूनाइटेड नेशंस की एनवायरमेंटल बॉडी के ब्रांड एम्बेसडर के पद से हटा दिया गया है। ये काफ़ी उनके लिए ये काफ़ी चिंताजनक बात होगी। हालांकि उन्होंने इसके लिए माफ़ी भी मांग ली है, लेकिन इसके बावजूद अभी तक लोग उन्हें ट्रोल कर ही रहे हैं। आपको जानकारी के लिए बता दें कि इस बात की जानकारी एक सोशल मीडिया साइट पर जो इसके मालिक है, इस कंपनी के मालिक के द्वारा इस सोशल मीडिया साइट पर इस बात को जारी किया गया है। इसके बाद अब कोई भी एक्टर ये सोचने से कतराएंगे कि किसी भी महिला या किसी भी एक बीजेपी या कोई भी पॉलिटिशियंस के खिलाफ ऐसे अभद्र भाषा का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। बाकी की तमाम जानकारियों के लिए जुड़े रहे Asia News India के साथ। रांची।